हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है computerwarriors यूट्यूब चैनल पे। मुझे एक स्टूडेंट ने कमेंट किया था कि सर पीडीएफ नोट्स कहाँ मिलती है। आप सिंपली किसी भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे जाएंगे, वहाँ पे आपको पीडीएफ का लिंक मिलेगा। उस लिंक पे आप क्लिक करके आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो। हर एक वीडियो के नीचे आपको लिंक दिया जाएगा, वहाँ से आप जाके आप डाउनलोड कर सकते हो। आज का टॉपिक क्या है? How to export closing balance and how to import opening balance. First of all हम लोग अक्टूबर मंथ की एंट्रीज कंप्लीट कर चुके थे। अभी तक हम लोगों ने जितना भी एंट्रीज देखा था वो सर्विस ऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड था कि, कि सर्विस ऑर्गेनाइजेशन में किस टाइप के लेजर अंडर आते हैं, क्या क्या क्वेश्चंस आते हैं, वो सारे हम लोग डिस्कस कर चुके थे। ठीक है, अब हम लोग नेक्स्ट इस कंपनी को क्लोज करके मीन्स हम लोग यह समझेंगे कि इस कंपनी का एक साल का एंट्री कंप्लीट हो चुका है और, और नेक्स्ट ईयर का एंट्री स्टार्ट करने के लिए हमें दूसरी कंपनी बनानी पड़ेगी सेम नाम की। ओके, सबसे पहले हम लोग यह समझते हैं कि बिजनेस कितने टाइप के होते हैं tally ERP 9 में। There are two types of business in Tally ERP 9। First one service organisation and second one trading organisation. Service organisation में क्या होता है, हम लोग किसी को सर्विस प्रोवाइड करते हैं, जैसे कि ट्यूशन हो गया हो, रेंट प्रोवाइड करते हैं। मान लीजिए आप अपने घर को रेंट लगाएं तो आप एक तरह से सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं। किसी को आप कंसल्टेंसी सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं, जैसे मिस्टर श्याम वर्मा प्रोवाइड करते थे, तो उसी को सर्विस ऑर्गेनाइजेशन कहते हैं। एग्जाम्पल में rent, institute, tuition etcetera, that is the example of service organisation. चलिए अब हम लोग आते हैं ट्रेडिंग ऑर्गेनाइजेशन में। ट्रेडिंग ऑर्गेनाइजेशन क्या है? किसी भी वस्तु का लेन देन को हम लोग ट्रेडिंग ऑर्गेनाइजेशन कहते हैं। किसी भी वस्तुओं का लेन देन को हम लोग ट्रेडिंग ऑर्गेनाइजेशन कहते हैं। जैसे जनरल स्टोर में आप कोई भी वस्तु का लेन देन करते हो तो उसे हम लोग ट्रेडिंग ऑर्गेनाइजेशन कहेंगे। बाइक शोरूम, बाइक का लेन देन को हम लोग वहाँ पे करते हैं, that is called trading organisation. Cloth shop, कपड़े की दुकान में हम लोग कपड़े का व्यापार करते हैं, बेचते हैं, खरीदते हैं, तो उसे हम लोग ट्रेडिंग ऑर्गेनाइजेशन कहते हैं। ठीक है, अब फाइनेंशियल ईयर क्या होता है सर? जब हम मैंने tally पढ़ाना स्टार्ट किया था तभी मैंने आप लोगों को बताया था कि फाइनेंशियल ईयर क्या होता है, फाइनेंशियल ईयर का पीरियड क्या होता है। One year period start from, जब फाइनेंशियल ईयर का वन ईयर पीरियड कब से स्टार्ट होता है? First of April and ends on thirty first March. जो पीरियड होता है फाइनेंशियल ईयर का वन अप्रैल से स्टार्ट होती है और ख़त्म होती है थर्टी फर्स्ट मार्च में। This period in which the income is earn is known as the financial year. इस पीरियड में जो भी इनकम अर्न की जाती है उसे हम लोग फाइनेंशियल ईयर कहते हैं। In Tally we can enter only one year entry. After one year we can create a new company after this company. इसका कहने का क्या मतलब है कि हम लोग जब tally में एंट्री करते हैं तो हम लोग बस एक साल की ही एंट्री कर सकते हैं। एक साल की एंट्री करने के बाद हमें दूसरी कंपनी बनानी पड़ती है अगले साल के लिए। जैसे कि जो हम लोग का Laila Majnu private limited company थी, उसका लिमिट क्या था?
वन अप्रैल 2022 से लेकर के थर्टी फर्स्ट मार्च 2023 तक का उसका पीरियड था। अब यह पीरियड कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। ये पीरियड कंप्लीट होने के कारण जो आगे की एंट्री होंगी एक अप्रैल 2023 से लेकर के 31 मार्च 2024 तक की, उस एंट्री के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, एक नई कंपनी बनानी पड़ेगी जिसका टाइम पीरियड क्या होगा, एक चार दो हज़ार तेईस से लेकर के इकतीस तीन दो हज़ार चौबीस तक की होगी, ठीक है। हम लोग लास्ट एंट्री कहाँ तक किए थे, अक्टूबर मंथ तक हम लोगों ने लास्ट एंट्री देखी थी और हम लोग यह मानेंगे कि हम लोगों ने एक साल की एंट्री कंप्लीट कर चुकी है, क्योंकि एक साल में जितने भी एंट्रीज किए जाते हैं सर्विस ऑर्गेनाइजेशन में वो सारे के सारे क्वेश्चन मैं आपको करा चुका हूँ, ठीक है। तो हम लोग कहाँ बढ़ेंगे, ट्रेडिंग ऑर्गेनाइजेशन के लिए बढ़ेंगे आगे। तो उसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा, पहले जो हमारा कंपनी है उसको क्लोज करेंगे और अगले साल के लिए हम लोग नई कंपनी को बनाएंगे। तो आइए हम लोग आज के वीडियो में वही सीखेंगे कि कैसे कंपनी को क्लोज करते हैं और नई कंपनी को कैसे क्रिएट करते हैं। जब हम लोग नई कंपनी क्रिएट करेंगे तो सारे के सारे लेज़र नए होंगे, हमें फिर से लेज़र बनाने पड़ेंगे। तो फिर से लेज़र हमें ना बनाने पड़े उसके लिए हम क्या करते हैं, जितने भी लेज़र हम लोगों ने बनाए हैं पुराने कंपनी में उन सारे को एक्सपोर्ट कर देंगे नए कंपनी में, और नए कंपनी में जाके उसे हम लोग इंपोर्ट कर देंगे। सिंपली हम लोग यह समझेंगे कि ये जो हमारा पुराना कंपनी है लैला मजनू प्राइवेट लिमिटेड 2021 से लेकर के 22 तक का, उसमें हम लोगों ने सारे एंट्रीज कर चुके थे, ठीक है। अब जब हम लोग 22 से 23 सेशन का एक नई कंपनी बनाएंगे तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, सारे लेज़र और अंडर हमके नए बनाने पड़ेंगे, और उसे नहीं नए बनाने पड़े उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, सारे लेज़र और अंडर को हम लोग इस कंपनी में ट्रांसफ़र कर देंगे, ठीक है। हम लोग जो यहाँ पुराने कंपनी से नई कंपनी में ट्रांसफ़र करेंगे उसे एक्सपोर्ट कहते हैं, और पुराने कंपनी से जो हमारे पास नई कंपनी में आएगा उसे इंपोर्ट कहते हैं। जो पुराने कंपनी से जाएगा उसे एक्सपोर्ट कहेंगे, और जो पुराने कंपनी से नई कंपनी में आएगा उसे इंपोर्ट कहेंगे। इंपोर्ट और एक्सपोर्ट के बारे में आप लोग अच्छे से जानते हो। तो हम लोग क्या करेंगे, लैला मजनू प्राइवेट लिमिटेड जो हमारा एक साल का एंट्री कंप्लीट हो चुका है, इसमें इस कंपनी को बंद करके हम लोग आगे नई कंपनी चालू करेंगे 2022 से लेकर के 23 पीरियड के कंपनी को, ठीक है। अब आइए हम लोग सीखते हैं कि एक्सपोर्ट कैसे किया जाता है। How to export all ledger in old company to new company. कैसे आप सारे लेज़र को एक पुराने कंपनी से एक्सपोर्ट कर देंगे एक नई कंपनी में, उसका प्रोसेस क्या है ये देखते हैं। स्टेप्स क्या है, first create a new company, then go to old company that you export all ledgers. सबसे पहले आपको नई कंपनी बनानी है, उसके बाद कहाँ जानी है, पुरानी कंपनी में जाना है। उसके बाद पुरानी कंपनी में जाने के बाद now go to gateway of Tally, gateway of Tally में जाएंगे, then click on display command. आप डिस्प्ले कमांड पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद क्या करेंगे, now choose on list of accounts.
किसको चूज करेंगे? लिस्ट ऑफ अकाउंट को चूज करेंगे। Then ledgers will be open, जो सारे लेजर्स होंगे, लिस्ट ऑफ लेजर्स होंगे, वो सारे ओपन हो जाएंगे। ओपन होने के बाद now go to export command, export command पे जाएंगे। Then export command dialog box will be display, आपको एक्सपोर्ट कमांड के डायलॉग बॉक्स डिस्प्ले किए जाएंगे। ये रहे एक्सपोर्ट कमांड के dialog box. Exporting list of ledger, हमें किससे इस एक्सपोर्ट कर रहे हैं? लिस्ट ऑफ लेजर को एक्सपोर्ट कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे जो जो इन्फॉर्मेशन आपसे पूछा जाए आप उसको फिल करना है। लैंग्वेज आपसे पूछा जाए तो लैंग्वेज हम लोग डिफॉल्ट रखेंगे, ठीक है। फॉर्मेट हमसे पूछा जाए, फॉर्मेट हमारा क्या होगा? एक्सएमएल फॉर्मेट होगा, क्योंकि tally में एक्सएमएल फॉर्मेट ही सपोर्ट करते हैं, ठीक है। आप कुछ डिफरेंट फॉर्मेट में इसको सेव करेंगे, एक्सपोर्ट करेंगे, तो जब आप इसे इंपोर्ट करेंगे तो ये इंपोर्ट नहीं लेगा। इंपोर्ट तभी लेगा जब आप इसे एक्सएमएल फॉर्मेट में ही एक्सपोर्ट करेंगे, ठीक है। एक्सपोर्ट लोकेशन पूछ रहा है, आपको एक्सपोर्ट करना है तो एक्सपोर्ट करके आप कहाँ सेव करके रखेंगे, जो डिफॉल्ट आपसे लोकेशन यहाँ दिया जा रहा है आप फिलहाल उसको वही रखेंगे, ठीक है। देन आउटपुट फाइल नेम, जो इस फाइल का नेम होगा वो क्या रहेगा, जो ये एक्सपोर्टिंग फाइल है, जो इस फाइल को आप एक्सपोर्ट कर रहे हो उस फाइल का नाम क्या रहेगा। मैं सबसे पहले आपको बता दूं, नाम आप कुछ भी रखें लेकिन जो लास्ट का सफिक्स है वो डॉट एक्स एम एल रखना जरूरी है। ये डॉट एक्स एम एल यह रिप्रेजेंट करता है कि ये जो फाइल आपने सेव किया है वह एक्स एम एल फॉर्मेट में ही है। आप कोई भी नाम रखें, डॉट एक्स एम एल लगाना कंपलसरी है। तो ऑटोमेटिकली नाम क्या हम लोगों को सजेस्ट कर रहा है, मास्टर्स डॉट एक्स एम एल। तो हम लोग डिफॉल्ट में यही रखेंगे कि मास्टर्स डॉट एक्स एम एल ही रखेंगे, ठीक है। ओपन एक्सपोर्टेड फोल्डर यस या नो, आपसे पूछा जाएगा कि जब ये एक्सपोर्ट हो जाएगा तो इस फोल्डर को आप ओपन करेंगे या नहीं। तो जैसे ही आप इसे यस करते हैं तो एक्सपोर्ट होने के बाद यह फोल्डर ओपन हो जाएगा। अगर आप इसे नो करेंगे तो एक्सपोर्ट होने के बाद ये सेव हो जाएगा लेकिन ओपन नहीं होगा। जब आप चाहें तो बाद में आप ओपन कर सकते हैं, ठीक है। टाइप्स ऑफ मास्टर, मास्टर में क्या होगा, आप सिर्फ लेजर को ही एक्सपोर्ट कर रहे हो। टाइप्स ऑफ मास्टर में सिर्फ लेजर हम लोग रखेंगे क्योंकि हम लोग सिर्फ लेजर को ही एक्सपोर्ट कर रहे हैं। इंक्लूड डिपेंडेंट मास्टर, अगर इससे लेजर से डिपेंडेंट कोई मास्टर होगा तो क्या आप उसे भी एक्सपोर्ट करना चाहेंगे? नहीं, जो इंक्लूडेड डिपेंडेंट मास्टर होंगे हम उसे इंपोर्ट नहीं करना चाहेंगे, इसलिए हम इसे नो रखेंगे। ओके, मास्टर्स क्या होता है सर? यहाँ मास्टर्स मास्टर्स बहुत सारे आ रहे हैं। मास्टर्स मीन्स व्हाट कि जितने भी लेजर्स हो गए, अंडर वॉचर एंट्रीज हो गए, सब tally में उसे मास्टर्स के नाम से जाने जाते हैं, इसलिए यहाँ पे मास्टर्स लिखे हुए हैं, ठीक है। Export closing balance as opening balance, इसे यस कर देंगे, ठीक है, इसे यस कर देंगे। सर ये क्या बोल रहा है, export closing balance as opening balance, मतलब जो भी आप एक्सपोर्ट कर रहे हो वो जो क्लोजिंग बैलेंस है, आप जो नए बिजनेस में उस फाइल को इंपोर्ट करेंगे तो वहीं से आप उसे ओपनिंग बैलेंस के तौर पर यूज कर सकते हैं। इसको ऐसे समझते हैं कि जब आपके बिजनेस में आप बंद कर रहे हो अपने बिजनेस को, तो आपके पास पाँच लाख रुपए बचे हुए हैं।
और आप जब बिजनेस को स्टार्ट करोगे अगले साल तो वही पाँच लाख रुपए से ये बिजनेस स्टार्ट होगा। जो पैसे आपके पास पहले बचे हुए थे उसी पैसे से आप स्टार्ट करोगे, ठीक है। आइए स्टेप्स देखते हैं। Fill all types of asking question, exporting list of ledger. तो जितने भी क्वेश्चन आपसे पूछे गए आप सारे फिल कर दिए। Then press enter enter to export. Enter enter करके हम लोग एक्सपोर्ट कर लेंगे, ठीक है। एक्सपोर्ट होने के बाद हम लोग क्या करेंगे, हम लोगों ने फाइल को एक्सपोर्ट करना सीख लिया है, कैसे लेजर को एक्सपोर्ट करते हैं वो सब हम लोगों ने सीख लिया। अब कैसे, अब हम लोग नेक्स्ट पढ़ेंगे how to import all ledger in old company to new company, कि कैसे पुराने कंपनी से हम नए कंपनी में लेजर्स को इंपोर्ट करेंगे। इससे पहले हम लोग एक्सपोर्ट करना सीखे, अब हम लोग इंपोर्ट करना सीखेंगे। First create a company and open it. पहले हम लोग को क्या करना, जो नई कंपनी में हमको जो इंपोर्ट करना उसे क्रिएट करेंगे और उसे ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद then go to gateway of Tally. कहाँ जाएंगे, गेटवे ऑफ टैली में जाएंगे and choose on import data command. कहाँ चूज करेंगे, इंपोर्ट डेटा कमांड में चूज करेंगे। Then click it. Choose करने के बाद उसे क्लिक करेंगे। Now click on masters command. कहाँ क्लिक करेंगे, मास्टर्स कमांड में क्लिक करेंगे। Then import master command dialog box will be display. आपको डायलॉग बॉक्स डिस्प्ले किया जाएगा। ये रहा आपका डायलॉग बॉक्स। इंपोर्ट मास्टर्स का डायलॉग बॉक्स आपका ओपन हो गया। यहाँ पे सबसे पहले क्या लिखा हुआ है, only Tally XML format will be supported. जैसा कि मैंने आपको बताया था कि टैली में सिर्फ एक्सएमएल फोल्डर ही सपोर्ट किया जाता है, ठीक है। Name of the file to be imported, जो फाइल आप इंपोर्ट करना चाहते हैं उसका नाम क्या था, तो जब हम लोग एक्सपोर्ट कर रहे थे तो उसका नाम क्या रखे थे, मास्टर्स डॉट एक्सएमएल, यही इसका नाम है और इसी को हमें इंपोर्ट करना है, ओके। उसके बाद आपसे सेकंड में पूछा जाएगा treatment of entire already exist. तो इस क्वेश्चन में हमें क्या करना है, कंबाइन ओपनिंग बैलेंस को हमें एग्जिस्ट करना है, ओके। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, now press enter to import it, उसे इंटर करके इंपोर्ट करेंगे। As result all ledger are imported in your new company. जो सारे लेजर आप क्या हो जाएगा, आपके नए कंपनी में इंपोर्ट हो जाएगा। मीन्स क्या है, जो पुराने फाइल थे, अभी मैंने आपको जितने भी फॉर्मेट बताए ये क्या थे, पुराने कंपनी से सारे लेजर्स को एक्सपोर्ट किया जा रहा था नई कंपनी के लेजर्स में। मीन्स ये जो पुराने कंपनी थे इसे सारे लेजर्स उठा के हम लोग नई कंपनी में डाल दिए, क्योंकि जो भी काम अब आगे होगा तो उसमें हम लोग फिर से तो सारे लेजर्स नहीं ना क्रिएट करेंगे। तो जितने भी यहाँ पे लेजर्स क्रिएट किए गए थे, अकाउंट बनाए गए थे, वो सारे अकाउंट कहाँ ट्रांसफर किए गए हैं, नए कंपनी में, ठीक है। सिंपली इंपोर्ट और एक्सपोर्ट के बारे में यही समझना था। तो ये हम लोग प्रैक्टिकल में देखेंगे कैसे हम लोग इंपोर्ट करते हैं और एक्सपोर्ट करते हैं। ये हमारा लैला मजनू प्राइवेट लिमिटेड, ये पुराना कंपनी है 2022 से लेकर के 23 वाले, ठीक है। और हम लोग का लास्ट एंट्री कहाँ किया गया, अक्टूबर मंथ में हम लोग लास्ट एंट्री किए गए हैं। अब इस पुराने कंपनी को हम लोग एक नए कंपनी में सारे लेजर्स को एक्सपोर्ट करेंगे, ठीक है। तो एक्सपोर्ट करने का पहला स्टेप क्या था, जो पुराने कंपनी से आपको एक्सपोर्ट करना है उस कंपनी को ओपन करेंगे और कहाँ जाएंगे, डिस्प्ले में जाएंगे। कहाँ जाएंगे, डिस्प्ले में जाके एंटर प्रेस करेंगे और डिस्प्ले में आने के बाद हम लोग कहाँ जाएंगे, लिस्ट ऑफ अकाउंट्स में एंटर करेंगे। एंटर करने के बाद हमको सारे लेजर्स दिखाए जाएंगे। लिस्ट ऑफ लेजर्स के नाम के हमको सारे लेजर्स दिखाए जाएंगे। ये है हमारे टोटल लेजर्स। इन सारे लेजर्स को हमको पुराने कंपनी से उठा के नई कंपनी में डालना है। तो हम लोग को क्या करना पड़ेगा, एक्सपोर्ट करना पड़ेगा। ये रहा हमारा एक्सपोर्ट का ऑप्शन, यहाँ पे क्लिक करेंगे और हमसे पूछा जाएगा, बैक स्पेस जाएंगे और हम लोग क्या करेंगे, सारे क्वेश्चन को फिल करेंगे। लैंग्वेज हम लोग क्या रखेंगे, डिफॉल्ट रखेंगे, ओके। और फॉर्मेट क्या रहेगा, यहाँ पे दिया जा रहा है जेपीजी फॉर्मेट है, एक्सएमएल, पीडीएफ, एचटीएमएल। तो हम लोग क्या रखेंगे, एक्सएमएल फॉर्मेट में ही रखेंगे, ठीक है। एक्सपोर्ट लोकेशन जो रहेगा, जो डिफॉल्ट हमको बताया जा रहा है, हम वहीं पे रखेंगे। आउटपुट फाइल नेम क्या होगा, मैं क्या कहता हूँ, अपना नाम लिख देता हूँ, M O N U Monu dot X M L. ये रहा मेरा नाम का format file name, okay. Open exported folder हम लोग फिलहाल तो यस करते हैं, ठीक है। टाइप्स ऑफ मास्टर में आप लोग क्या देखिएगा कि आप किस किस मास्टर्स को आप एक्सपोर्ट करना चाहते हैं। तो हमको फिलहाल लेजर्स को ही एक्सपोर्ट करना है। आप चाहे तो ग्रुप भी कर सकते हैं, करेंसी भी कर सकते हैं, कॉस्ट आइटम भी कर सकते हैं। तो ये सारे अभी बाद में सीखेंगे कि क्या होते हैं, लेकिन फिलहाल हमको लेजर को ही एक्सपोर्ट करना है, ठीक है। इंक्लूडिंग डिपेंडेंट मास्टर्स नो रहेगा, फिर एंटर प्रेस करेंगे। Export closing balance as opening balance, इसको वाई प्रेस करके यस करेंगे। और ये हमसे डेट पूछा जा रहा है कि कहाँ तक का हमको एक्सपोर्ट करना, तो हम लोग याद रखेंगे कि हम लोग अक्टूबर मंथ तक का ही एंट्री किए हुए हैं यहाँ पे, इसलिए एक दस दो हज़ार बाईस बताया जा रहा है। हम लोगों ने अक्टूबर मंथ तक ही एंट्रीज की थी, इसलिए यहाँ पे एक दस दो हज़ार बाईस तक का ही लास्ट डेट बताया जा रहा था। हमको वहाँ तक सारे को सारे हमको एक्सपोर्ट करना है। अब एंटर करके इस एक्सपोर्ट को प्रोसेस करेंगे। ये देखिए हमारा एक्सपोर्ट होके तैयार हो गया। क्या नाम होगा, ये देखिए मोनू का जेपीजी फाइल तैयार हो गया। अब हम लोग इसको एक्सपोर्ट तो कर लिया, अब इंपोर्ट कैसे करेंगे आइए देखते हैं। हम लोग फिलहाल कट करेंगे इसको, बैक स्पेस जाएंगे और हम लोग क्या करेंगे, एक नया कंपनी बनाएंगे। अल्ट प्लस एफ थ्री से कंपनी क्रिएशन इन्फो में चले जाएंगे। वहां से हम लोग कहाँ जाएंगे, क्रिएट कंपनी में जाएंगे। क्रिएट कंपनी में जाने के बाद हम लोग एक कंपनी बनाएंगे जिसका नाम रहेगा Laila Majnu private limited two, okay. उसके बाद मेलिंग नेम में क्या रहेगा, लैला मजनू प्राइवेट लिमिटेड ही रहेगा। एड्रेस हम लोग डाल देंगे। कंट्री हमारा क्या रहेगा, इंडिया रहेगा। जो जो हम लोगों ने लैला मजनू प्राइवेट लिमिटेड पुराने कंपनी में डाले थे, जो भी डिटेल्स वही डिटेल्स सारे यहाँ पे फिलअप करने हैं, ठीक है। फाइनेंशियल ईयर क्या होगा, financial year beginning from one dash four dash 2023, ठीक है। 2023 से यह एंट्री स्टार्ट किया जाएगा, ठीक है, 2023 से। अब एंटर करेंगे और बुक बिगिनिंग फ्रॉम क्या होगा, 2023 से जब हम लोग का फाइनेंशियल ईयर स्टार्ट हो रहा है तो बुक बिगिनिंग फ्रॉम भी हमारा 2023 ही होगा, अप्रैल 2023 होगा। और इंटर इंटर करके इस एंट्री को एक्सेप्ट कर लेंगे, इस कंपनी को क्रिएट करेंगे, ठीक है। ये रहा हमारा कंपनी क्रिएट हो गया, लैला मजनू प्राइवेट लिमिटेड 2 हमारा कंपनी क्रिएट हो गया। अब से यहाँ करंट पीरियड तो अप्रैल 2022 से लेकर के इकतीस तीन दो हज़ार तेईस ही बता रहा है, लेकिन यहाँ देखिए करंट डेट क्या बता रहा है, फ्राइडे इकतीस मार्च 2023, मतलब करंट डेट आपका इस Laila Majnu private limited company 2 का क्या है। हम लोग क्या करेंगे, करंट पीरियड को भी चेंज कर देंगे, क्योंकि हमारा एंट्री क्या होगा एक चार दो हज़ार तेईस में होगा और कहाँ तक होगा, इकतीस तीन दो हज़ार चौबीस तक। ओके, एंटर करेंगे। अब ये देखिए हमारा करंट पीरियड चेंज हो गया एक चार दो हज़ार तेईस से लेकर के इकतीस तीन दो हज़ार चौबीस तक का, ठीक है। और हमारा करंट डेट क्या बता रहा है, एक अप्रैल 2023। ये हमारा लैला मजनू प्राइवेट लिमिटेड दूसरे कंपनी का बात है, ठीक है। जो पहली कंपनी थी उसका लास्ट एंट्री एक अक्टूबर तक का किया गया था। ये हमारी पुरानी कंपनी है, ये हमारी नई कंपनी, ठीक है। नई कंपनी में क्या है, नो वॉचर्स इंटर्ड बता रहा है। अब हमें क्या करना है, इंपोर्ट करना है। जो फाइल हम लोगों ने एक्सपोर्ट किया तो उसे हम लोग इंपोर्ट करेंगे। पहले एस्केप की से हम लोग कहाँ जाएंगे, गेटवे ऑफ tally में, नई कंपनी की गेटवे ऑफ tally में जाएंगे और कहाँ जाएंगे, इंपोर्ट डेटा। यूटिलिटीज आपको दिख रही है, यूटिलिटीज में हम लोग कहाँ जाएंगे, इंपोर्ट डेटा में जाएंगे। एंटर प्रेस करेंगे और हमें एक्सपोर्ट किसे करना है, मास्टर्स को करना, तो मास्टर्स में एंटर करेंगे। अब मास्टर्स में हम लोगों को फाइल इंपोर्ट का नाम पूछेगा कि किस नाम से आप लोगों ने फाइल इंपोर्ट करना चाहते हैं। तो हम लोग जिस नाम से फाइल को सेव किए थे उसी नाम को यहाँ टाइप करेंगे और कंबाइंड ओपनिंग बैलेंस भी हम लोग सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। आपसे पूछा जाएगा treatment of entries already exist, तो उस पर हम लोग कंबाइंड ओपनिंग बैलेंस को सेलेक्ट करेंगे और एंटर करके इस ऑल लेजर्स को इंपोर्ट करेंगे। अब हम लोग क्या करेंगे, एस्केप की से बाहर जाएंगे, अकाउंटिंग इन्फो में जाएंगे और एंटर प्रेस करेंगे और लेजर्स में जाके एंटर करेंगे। अब लेजर्स में हम लोग जाकर डिस्प्ले में देखेंगे हमारे सारे लेजर्स, ये देखिए office table, office chair, office expenses, ये हमारे सारे लेजर्स कहाँ आ गए हैं, ये सारे लेजर्स हमारे नए कंपनी में आ गए हैं। कहाँ आ गए, नई company Laila Majnu private limited 2, दूसरी कंपनी में, जिसका फाइनेंशियल ईयर क्या है, एक चार दो हज़ार तेईस से लेकर के इकतीस तीन दो हज़ार चौबीस तक का है, जिसका करंट डेट क्या है अभी एक अप्रैल 2023 है, जिसमें अभी तक कोई भी वॉचर एंटर नहीं किए गए हैं। तो आइए हम लोग इसका ट्रायल बैलेंस देखते हैं कि ट्रायल बैलेंस में क्या शो कर रहा है।
ये रहा हमारा ट्रायल बैलेंस, जिसमें हमको कैपिटल अमाउंट दिख रहा है, करंट लाइबिलिटीज दिख रहा है, फिक्स्ड एसेट दिख रहा है, करंट एसेट दिख रहा है, प्रॉफिट एंड लॉस दिख रहा है, ठीक है। जब हम लोग लेजर इंपोर्ट करते हैं तो इनकम और एक्सपेंसेस हमें नहीं बताए जाते कि कहाँ खर्च, कितने खर्च हुआ, इनकम क्या हुआ, ठीक है। तो ये हमारा ग्रैंड टोटल अमाउंट। इस वीडियो में हम लोग क्या सीखेंगे कैसे पुरानी कंपनी से नई कंपनी में लेजर्स को ट्रांसफ़र किया जाता है, किसके मदद से, इंपोर्ट डेटा के मदद से और एक्सपोर्ट डेटा के मदद से, कि कैसे हम लोग पुराने कंपनी से नई कंपनी में एक्सपोर्ट और इंपोर्ट करते हैं, ठीक है। तो आज के लेक्चर में यही समझना था कि कैसे हम लोग पुराने कंपनीज के सारे लेजर्स, सारे लेजर्स के इंफॉर्मेशन एंड लेजर्स कैसे हम लोग नई कंपनी में इंपोर्ट करेंगे, पुराने कंपनी से उठा के नई कंपनी में कैसे डालते हैं, वो आज के वीडियोस में हम लोग समझे।